हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में आप सीखने वाले हैं घरेलू चीज़ों के नाम अंग्रेज़ी में, यानी कि household vocabulary English to Hindi. चलिए शुरू करते हैं। कंघी। कंघी को इंग्लिश में कहेंगे कॉम्ब। कॉम्ब मतलब कंघी। फिर है नल। नल को कहते हैं टैप। टैप यानी कि नल। पौधा। पौधा को कहेंगे प्लांट। प्लांट पौधा। झाड़ू। झाड़ू को इंग्लिश में कहते हैं ब्रूम। ब्रूम झाड़ू। फिर है फूलदान। फूलदान को इंग्लिश में कहेंगे फ्लावर वास। फ्लावर वास यानी कि फूलदान। टोकरी। टोकरी को इंग्लिश में कहते हैं बास्केट। बास्केट मतलब टोकरी। दरवाज़ा। दरवाज़े को इंग्लिश में कहते हैं डोर। डोर दरवाज़ा। फिर है खिड़की। खिड़की को कहते हैं विंडो। विंडो यानी कि खिड़की। पायदान। पायदान को कहते हैं डोरमैट। डोरमैट यानी कि पायदान। बाल्टी। बाल्टी को इंग्लिश में कहेंगे बकेट। बकेट मतलब बाल्टी। ताला। ताले को इंग्लिश में कहते हैं लॉक। लॉक मतलब कि ताला। फिर है चाबी। चाबी को कहेंगे की। की मतलब चाबी। कैंची। कैंची को इंग्लिश में कहते हैं सीजर। सीजर मतलब कैंची। फिर है छड़ी। छड़ी को इंग्लिश में कहते हैं स्टिक। स्टिक मतलब छड़ी। कुल्हाड़ी। कुल्हाड़ी को इंग्लिश में कहेंगे एक्स। एक्स मतलब कुल्हाड़ी। चारपाई। चारपाई को हम इंग्लिश में कहते हैं कॉट। कॉट मतलब चारपाई। दिए की बाती या फिर हम कहते हैं कि रुई की बाती, उसको हम इंग्लिश में कहते हैं कॉटन विक। कॉटन विक यानी कि दिए की बाती या फिर रुई की जो बाती होती है उसको बोलते हैं कॉटन विक। गलीचा। गलीचा जो होता है उसको इंग्लिश में कहा जाता है कारपेट। कारपेट मतलब गलीचा।
तिजोरी, तिजोरी को इंग्लिश में कहते हैं सेफ। सेफ यानी कि तिजोरी। चम्मच, चम्मच को इंग्लिश में कहेंगे स्पून। स्पून मतलब चम्मच। फिर है धागा। धागे को इंग्लिश में कहा जाता है थ्रेड। थ्रेड मतलब धागा। सीढ़ियाँ, सीढ़ियों को इंग्लिश में कहते हैं स्टेयर्स। स्टेयर्स मतलब सीढ़ियाँ। पर्दे, पर्दे को इंग्लिश में कहते हैं कर्टेन्स। कर्टेन्स मतलब पर्दे। अलमारी को कहेंगे अलमीरा। अलमीरा अलमारी। रस्सी, रस्सी को इंग्लिश में कहा जाता है रोप। रोप मतलब रस्सी। बर्तन, बर्तनों को इंग्लिश में कहते हैं यूटेंसिल्स। यूटेंसिल्स मतलब बर्तन। कटोरा या फिर प्याला, उसको इंग्लिश में कहते हैं बोल। बोल मतलब कटोरा या प्याला। चिमटा, चिमटे को इंग्लिश में कहते हैं टोंग। टोंग मतलब चिमटा। फिर है चटाई। चटाई को इंग्लिश में कहते हैं मैट। मैट मतलब चटाई। तराजू, तराजू को इंग्लिश में कहा जाता है बैलेंस। बैलेंस मतलब तराजू। फिर है बेलन। बेलन को हम इंग्लिश में कहते हैं रोलिंग पिन या फिर ऐसे भी कह सकते हैं पेस्ट्री रोलर। पेस्ट्री रोलर और रोलिंग पिन दोनों का ही मतलब होता है बेलन। फिर है चकला। चकले को इंग्लिश में कहते हैं पेस्ट्री बोर्ड। पेस्ट्री बोर्ड यानी कि चकला। अगरबत्ती, अगरबत्ती को इंग्लिश में कहते हैं जॉस्टिक। जॉस्टिक या फिर आप कह सकते हैं इंसेंस। जॉस्टिक और इंसेंस दोनों का ही मतलब होता है अगरबत्ती। मटका या घड़ा, इसको इंग्लिश में कहते हैं पिक्चर। पिक्चर यानी कि मटका या घड़ा। फिर है दीपक या दिया। दीपक और दिए को इंग्लिश में कहते हैं लैंप। लैंप यानी कि दीपक या दिया। भगवान की मूर्ति, भगवान की मूर्ति को बोलते हैं आइडल या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं आइडल ऑफ गॉड। आइडल या आइडल ऑफ गॉड मतलब भगवान की मूर्ति। कपूर, कपूर को इंग्लिश में बोला जाता है कैम्फर। कैम्फर मतलब कपूर। चंदन की लकड़ी, चंदन की लकड़ी को कहते हैं सैंडलवुड। सैंडलवुड यानी कि चंदन की लकड़ी।
भक्त, भक्त को इंग्लिश में कहते हैं डिवोटी। डिवोटी मतलब भक्त। चूहेदानी, जिसमें चूहे पकड़ते हैं, उसको बोलते हैं माउस ट्रैप। माउस ट्रैप यानी कि चूहेदानी। फिर है पोछा। पोछे को इंग्लिश में बोलते हैं मॉप। मॉप मतलब कि पोछा। फिर है रज़ाई। रज़ाई को इंग्लिश में कहेंगे क्विल्ट। क्विल्ट मतलब रज़ाई। मकड़ी का जाला, मकड़ी के जाले को इंग्लिश में कहते हैं वेब। वेब मतलब मकड़ी का जाला। चाय छन्नी, उसको इंग्लिश में कहते हैं टी स्ट्रेनर। टी स्ट्रेनर मतलब कि चाय छन्नी। और फिर आगे है छलनी, जिससे कि हम आटा छानते हैं, उसको बोलते हैं सीव। सीव। घड़ी, घड़ी को इंग्लिश में कहते हैं क्लॉक। क्लॉक घड़ी। दीवार, दीवार को इंग्लिश में बोला जाता है वॉल। वॉल मतलब दीवार। सुई, सुई को इंग्लिश में कहते हैं निडल। निडल मतलब सुई। छत, छत को इंग्लिश में बोलते हैं रूफ। रूफ मतलब छत। फिर है फर्श। फर्श को इंग्लिश में बोला जाता है फ्लोर। फ्लोर मतलब कि फर्श। मोमबत्ती, मोमबत्ती को हम इंग्लिश में कहते हैं कैंडल। कैंडल मतलब मोमबत्ती। आईना या फिर कह सकते हैं दर्पण, इसको इंग्लिश में कहते हैं मिरर। मिरर मतलब आईना या दर्पण या फिर शीशा। फिर है कचरे का डिब्बा। कचरे के डिब्बे को बोलते हैं हम इंग्लिश में डस्टबिन। डस्टबिन। और कचरे को इंग्लिश में कहेंगे गार्बेज। गार्बेज मतलब कचरा और कचरे का डिब्बा यानी कि डस्टबिन। चाकू, चाकू को इंग्लिश में कहते हैं नाइफ। नाइफ मतलब कि चाकू। That's all for today. Thanks for watching.